हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल रेसिपीज बाय sushma में। और आज मैं बनाने जा रही
तो चलिए बनाना सीखते हैं उत्तपम, सूजी के उत्तपम। तो इसे बनाने के लिए हमें जो ingradients चाहिए हैं उसमें सबसे पहले हमें लेना है सूजी। तो ये मैंने 1 कप सूजी ली है और इसे घोलने के लिए गुनगुना सा पानी लेना है, हल्का गर्म पानी लेना है। गुनगुना पानी लेने से फ़ायदा ये होता है कि ये जल्दी फूल जाती है और घोल जल्दी रेडी हो जाता है उत्तपम बनाने के लिए। तो जब भी भी आप उत्तपम बनाएं या कुछ भी सूजी का जो बनाना है और जल्दी बनाना है तो आप उसमें गुनगुना पानी डालिए, फटाफट से वो फूल जाती है। तो ये देखिए मैंने इसे घोल बना लिया है इसका। ये देखिए इतना गाढ़ा घोल है। बाद में इसमें और पानी भी ऐड करना पड़ेगा। अब ये मैंने इसमें नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग और 2 चम्मच खट्टा वाला दही ऐड किया है। बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है लेकिन मीठा भी नहीं लेना है। तो ये मैंने दही इसमें ऐड कर दिया और अब इस घोल को कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। और चूँकि हमने गर्म पानी का इस्तेमाल किया है, गुनगुने पानी का, तो ये जल्दी फूल जाएगी और उत्तपम बनाने के लिए घोल रेडी हो जाएगा। और इतने टाइम पे मैंने ये एक प्याज काट के रख लिया है, एक टमाटर काट लिया है और धनिया पत्ती काट के रख ली है। ये मैंने फल वाली धनिया पत्ती ली है जिसमें फल आ चुके थे, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है इससे। और एक हरी मिर्च ली है, आप मिर्ची को टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये तैयारी कर ली मैंने इतने टाइम में। और अब देखिए ये गोल भी देख लेते हैं रेडी हुआ या नहीं। तो ये देखिए थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है, पानी सोख लिया है सूजी ने। तो अब इसमें थोड़ा सा मैंने पानी और ऐड कर दिया है और इसका एक घोल बढ़िया सा बना लेंगे। थोड़ा सा और डाल लेंगे ताकि आसानी हो फैलाने में। तवे पे जब हम इसे फैलाएंगे तो वो स्मूथली फैले। इतना पानी मैंने इसमें डाल लिया है। तो ये देखिए ये घोल अब ठीक है। तो सूजी फूल चुकी है। और अब चलिए बनाने से पहले इसमें ऐड करना है ये इनो पाउच। जब उत्तपम बनाना हो उसके 1 मिनट पहले ही इसमें ऐड करना है। इनो पाउडर मैंने आधा इसमें डाल दिया है और इसे अब पूरे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस प्रकार से फेंटना नहीं है, सिर्फ मिक्स करना है। और ये देखिए मिक्स कर लिया। और अब चलिए तवे को मैंने गर्म होने के लिए पहले से रख दिया है। तो ये देखिए मैंने छोटी चम्मच से मैं इसमें oil डाल रही हूँ। इसमें 1 चम्मच बस तेल डालना है। मैंने छोटे चम्मच से डाला है इसलिए 2 बार कर दिया था। ये देखिए कम oil में बहुत बढ़िया नाश्ता बनके तैयार हो जाता है और बहुत जल्दी बन जाता है।
और ये देखिए, अब मैंने इसके ऊपर घोल डाल दिया है। अब इसे धीरे से इस प्रकार से फैला देंगे। पतला नहीं फैलाना है, मोटा मोटा ही रखना है इसे। ये देखिए, इतना मोटा ही रखेंगे। और अब इसके ऊपर ये मैंने कटी हुई प्याज इसके ऊपर डाल दी है, फैला दी है। प्याज को इस प्रकार से फैला देंगे। फिर टमाटर इसके ऊपर डाल देने हैं, इस प्रकार से सभी तरफ फैला देंगे। या तो आप पूरे में भी डाल सकते हैं या बीच में भी सब्जियों को डाल सकते हैं। मैंने बीच में बस डाले हुए हैं। और अब इसके ऊपर मिर्ची डाल देंगे, हरी मिर्च भी इसी प्रकार से फैला देंगे और इसी प्रकार से धनिया पत्ती भी फैला देंगे। और अब इसके ऊपर ये मैंने chat masala डाल दिया है और थोड़ा सा काला नमक, ये chat masala फैला दिया और थोड़ा सा काला नमक इस प्रकार से डाल देंगे। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और इस प्रकार से इसे ढाँक के ही पकाएंगे। कम से कम चार से पाँच मिनट के बाद अब इसे चेक कर लेंगे। देखिए ऊपर से तो सीख चुका है ये, नीचे का चेक करते हैं। ये देखिए ये निकलने लगा है, इसका मतलब है कि ये नीचे से भी सीख चुका है। और इसमें एक बात मैं बताना भूल गई कि गैस की फ्लेम जो है हमें बिल्कुल कम पे रखना है, सिम पे करके इसको पकाना है। पहले तवे को गर्म कर लेना है और उसके बाद सिम पे पकाना है। तो ये लीजिए गर्मा गर्म उत्तपम बनके तैयार हैं। तो इसी प्रकार से उत्तपम को तैयार कर लेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके उत्तपम बने कैसे। मुझे इससे मोटिवेशन मिलेगा और अगला वीडियो में और अच्छा बनाने की कोशिश करूँगी। Thank you.